Guys, welcome to current affairs. स्वागत है आपका आज की करंट अफेयर की क्लास में current affairs के चैनल पर। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आपको करना है हमारे चैनल को सब्सक्राइब। चैनल को सब्सक्राइब करते वक्त इस बेल आइकॉन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आप हमारी कोई भी लेटेस्ट अपलोड मिस ना करें। आप कर सकते हैं हमें फॉलो फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और ट्विटर पर डेली अपडेट्स के लिए। इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और बने रहिएगा वीडियो के एंड तक, क्योंकि हर रोज़ अंत में मैं पूछती हूँ आपसे एक सवाल जिसका देना होता है आपको कमेंट सेक्शन में जवाब। और गाइस, तबीयत कुछ ज़्यादा ही ख़राब है आज, तो अगर वॉइस मॉड्यूलेशन में कुछ दिक्कत होती है तो पहले से सॉरी। और चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो। आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन है, Who among the following will be honoured with the 2019 UEFA President's Award? निम्नलिखित में से किसे यूईएफए राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? सो ये सम्मानित किया जाएगा एरिक कैंटोना को। मैनचेस्टर यूनाइटेड के पूर्व फॉरवर्ड खिलाड़ी एरिक कैंटोना को 2019 के यूएफईए राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। ये पुरस्कार खिलाड़ी की उत्कृष्ट उपलब्धियों और पेशेवर उत्कृष्टता की को पहचानता है। उन्होंने मैनचेस्टर यूनाइटेड में अपने करियर को समाप्त करने से पहले ऑक्सरे, मॉटिंगोस, मर्सी ले, ब्रॉडो, मॉन्टेप्लियर, निम्स और लीड्स यूनाइटेड के लिए खेला, जहां उन्होंने अपने पाँच साल में चार प्रीमियर लीग जीता और दो लीग और एक एफए डबल कप भी जीता है। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Who visited Ladakh to inaugurate a Vigyan Mela? एक विज्ञान मेला का उद्घाटन करने के लिए लद्दाख का दौरा किसने किया था? सो ये दौरा किया था हमारे डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने एक विज्ञान मेले का उद्घाटन करने के लिए लद्दाख का दौरा किया था। ये उच्च आ, मतलब ऊंचाई वाले क्षेत्रों में सब्जियां उगाने के उपयुक्त फसलों और अनाजों अनाजों का प्रदर्शन करता है। जम्मू कश्मीर राज्य से बाहर निकाले जाने के बाद लद्दाख जो है वह फ्री है, यूनियन टेरिटरी है लद्दाख। और उन्होंने रक्षा उच्च अनुसंधान दिहर में छब्बीसवें लद्दाखी किसान विज्ञान मेले का उद्घाटन किया। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Where will the twenty fifth senior women national football championship will be held on September? September 2019 को 25वीं सीनियर महिला राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप कहाँ आयोजित की जाएगी? सो ये आयोजित की जाएगी अरुणाचल प्रदेश में। पच्चीसवीं सीनियर महिला राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप पहली बार 10 से 24 सितंबर 2019 तक अरुणाचल प्रदेश में आयोजित की जाएगी। टूर्नामेंट पूर्व सियांग जिले के पासीघाट में सबसे पुराने शहर में आयोजित किया जाएगा। टूर्नामेंट में विभिन्न राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों और भारतीय रेलवे का प्रतिनिधित्व करने वाले कुल तीस टीमें भाग लेने वाली हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Which of the following documentaries won the award at the fourteenth edition of We Care Film Festival on disability issues? निम्नलिखित में से किसने documentary We Care Film Festival on disability issues के चौदहवें संस्करण में पुरस्कार जीता? सो ये पुरस्कार जीता है I am जीजा नामक एक मूवी ने। तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो I am sure पसंद आ रही होगी। सो आंसर इस क्वेश्चन का I am जीजा। भारतीय documentary film I am Jeeja ने We Care film festival on disability issues के चौदहवें संस्करण में पुरस्कार जीता। इसने अंडर थर्टी मिनट श्रेणी में पुरस्कार जीता। स्वाति चक्रवर्ती द्वारा निर्देशित है ये मूवी। ये विकलांग जो है लोग उनके जीवन की कठिनाइयों और लड़ाइयों के बारे में बात करती है। उसके अलावा पोस्ट डार्क जो मूवी है उसको अंडर फाइव मिनट्स मूवीज़ ने जजेस ने काफ़ी सराहा। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Where has the Indian Bank open MSME CPC? Indian bank ने एमएसएमई सीपीसी का शुभारंभ कहाँ किया है? तो ये शुभारंभ हुआ है चेन्नई में। इंडियन बैंक ने चेन्नई एमएसएमई सीपीसी केंद्रीय प्रसंस्करण केंद्र खोला है। केंद्रीय प्रसंस्करण केंद्र बैंक के एमएसएमई पोर्टफोलियो को बढ़ावा देगा और सूक्ष्म लघु मध्यम उद्यमों के ऋणों को त्वरित निपटान करेगा। बैंक ने क्रेडिट गुणवत्ता में सुधार करने और लेन देन के प्रसंस्करण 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 समय को कम करने के लिए सीपीसी में कुशल श्रम शक्ति की तैनाती भी की है। What was the theme of twelfth India security summit? बारहवें भारत भारत सुरक्षा शिखर सम्मेलन का विषय क्या था? तो ये ये विषय था towards new nation cyber security strategy, नई राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा रणनीति का आ, की ओर विषय जो था ये बारहवें सुरक्षा शिखर सम्मेलन का विषय था। सम्मेलन के दौरान कई मुद्दों पर चर्चा की गई, जैसे कि महत्वपूर्ण राष्ट्रीय बुनियादी ढांचे की सुरक्षा, उभरते साइबर खतरे, घटनाएं, चुनौतियां, प्रतिक्रिया। भारत इंटरनेट की तीसरी सबसे बड़ी उपयोगकर्ता है और हाल ही वर्षों में साइबर अपराध भारत में कई गुना बढ़ गया है। हम सबको पता है क्यों, क्योंकि जियो आ गया है जिसने ज़िंदगी काफ़ी सुगम बना दी है, साथ ही साथ बहुत मुश्किल भी बना दी है। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Who has won the presidential election on the Pacific nation Nauru? प्रशांत राष्ट्र नौरू राष्ट्रपति चुनाव किसने जीता? सो ये जीता है लियोन एनगिमिया ने। पूर्व मानवाधिकार वकील लियोन आगिमिया ने प्रशांत राष्ट्र नाउर के राष्ट्रपति चुनाव में प्रतिद्वंद्वी प्रतिद्वंदी डेविड एडनक को बारह छः से मात देकर जीत हासिल कर ली। अब वो नौरू के पंद्रहवें राष्ट्रपति हैं, जो निवर्तमान राष्ट्रपति बैरन वका का उत्तर का उत्तराधिकारी हैं। नेतृत्व में परिवर्तन छोटे प्रशांत राष्ट्र में मानवीय सुधार के लिए कहता है, जिसे ऑस्ट्रेलिया विस्थापित लोगों के निरोध केंद्र के रूप में उपयोग भी किया जाता है। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Who among the following has been selected as a new chairman of Coal India, who will be taking over in 2020? निम्नलिखित में से किसने कोल इंडिया किसे कोल इंडिया का नया अध्यक्ष चुना गया है जो 2020 में कार्यभार संभालेंगे? सो ये संभालने वाले कौन है वो मैं बताऊंगी अगले स्लाइड में। उसके पहले वीडियो को लाइक करना, शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि वीडियो तो अच्छी है ही, ये बात तो आपको भी पता चल ही गया होगा अब तक। तो आंसर है प्रमोद अग्रवाल।
सो सार्वजनिक उद्यम चयन board P P E S B ने प्रमोद अग्रवाल के कोल इंडिया के अगले अध्यक्ष के रूप में चुना है। वो वर्तमान अध्यक्ष ए के झा के बाद पदभार संभालेंगे। कोल इंडिया लिमिटेड एक भारतीय राज्य नियंत्रित कोयला खनन और रिफाइनरी कंपनी है जिसका मुख्यालय कोलकाता है, पश्चिम बंगाल में है और ये दुनिया की सबसे बड़ी कोयला उत्पादक कंपनियों में से एक है और एक महारत्न कंपनी भी है। So this is P S E B, P E S B, Coal India Limited. चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. In shooting who won the gold medal in men's 10 metre air pistol event of the World Cup at Rio de Janeiro? Shooting में रियो दे जेनेरियो में विश्व कप पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में स्वर्ण पदक किसने जीता? सो ये जीता है अभिषेक वर्मा ने। शूटिंग में अभिषेक वर्मा ने रियो दे जेनेरियो में विश्व कप के पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में स्वर्ण पदक और सौरभ चौधरी ने कांस्य पदक जीता। वर्मा ने 8 सदस्यीय फाइनल में 244.2 की शूटिंग की, जबकि चौधरी का 221.9 का स्कोर उन्हें कांस्य दिलाने के लिए काफ़ी अच्छा था। भारत ने पहले इस प्रतियोगिता में उपलब्ध अधिकतम ओलंपिक कोटा समाप्त कर दिया है और वर्मा और चौधरी ने दोनों ने साथ में पिछले क्वालिफाइंग मुकाबले में यह ये कोटा ये लोग हासिल कर चुके हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Who has won UEFA player of the year award in 2019? 2019 में UEFA player of the year के पुरस्कार से किसे नवाजा गया है? सो ये नवाजा गया है विर्गिल वैन जिक को। लिवरपूल फुटबॉल खिलाड़ी विर्गिल वैन जिक ने U F U E F A player of the year का पुरस्कार जीता। उन्होंने बार्सिलोना के कप्तान लियोनेल मेसी और जुवेंटस के सुपरस्टार क्रिस्टियानो रोनाल्डो को हराया, जबकि इंग्लैंड के फुटबॉलर लूसी ब्रॉन्स ने महिला खिलाड़ी पुरस्कार जीता। यूईएफए ने चैंपियंस लीग के डिफेंडर ऑफ द सीजन के लिए वन के साथ पुरस्कार खिलाड़ियों में स्थगित स्थितिगत पुरस्कार भी दिए गए। So yes guys, that's it for today. Now it's time for question of the day. आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, in September 2019 Feroz Shah Kotla stadium in New Delhi will be renamed as dash. सितंबर 2019 में दिल्ली के फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नाम बदलकर क्या कर दिया जाएगा? Somnath Chatterjee stadium, Arun Jaitley stadium, Madan Lal Khurana stadium, Atal Bihari Vajpayee stadium. इन चारों में से कोई एक डेफिनेटली आंसर होगा। जो भी आंसर होगा वो जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। अगर नहीं आता है आंसर तो कल की वीडियो देख लीजिए, इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से डिस्कस किया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी डीप मीनिंग वाला क्वेश्चन है ये, तो ये क्वेश्चन तो आना ही चाहिए क्योंकि एग्जाम में आने वाला है। अगर वीडियो के बीच में वीडियो अगर थोड़ी सी फास्ट हो गई हो, ये मतलब जो नए हैं उनके लिए भी और जो हमारे ऑलरेडी हमारा परिवार है उनके लिए भी, रियली सॉरी अगर वीडियो थोड़ी फास्ट हो गई हो या कोई भी अगर प्रॉब्लम हो गई हो तो आपको पता ही है कि पीडीएफ होता है वीडियो का हमेशा ही, सो पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। Thank you so much for watching. PDF description box में होता है रोज़, तो वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। और पीडीएफ में जो रेड कलर का ऑप्शन आपको मिलेगा वो होगा आपका आंसर। इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा प्लीज़। बहुत तबीयत ख़राब है तो मतलब इतनी मेहनत के बाद, मतलब इतनी तबीयत ख़राब के बावजूद इतनी मेहनत करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, बट आई मेक श्योर कि मेरे, मेरा जो भी परिवार है उसके लिए मैं ये मेहनत करूँ, क्योंकि मुझे पता है कि आ, कुछ लोग ही सही पर ज़रूर वीडियो का इंतज़ार करते हैं हर रोज़। तो उस इंतज़ार को मैं बिल्कुल निराशा में नहीं बदलना चाहती, इसी वजह से तबीयत ख़राब होने के बावजूद मेडिसिन लेकर के रिकॉर्डिंग कर रही हूँ। सो I am really sorry अगर थोड़ी सी प्रॉब्लम हुई होगी वॉइस में, तो खैर आई नो आप एडजस्ट कर लेंगे। So guys thank you so much for watching. आप हमसे जुड़ सकते हैं ऑनलाइन ऑफलाइन किसी भी माध्यम से। हमारा ऑनलाइन नंबर आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। किसी भी तरह के ऑनलाइन क्वेरीज के लिए feel free to WhatsApp us. So thank you so much for watching. Stay tuned to.